तो कैसे हैं आप सब उम्हीत करता हूं सब चीक चाग होंगे मेरी दौआ है आप हमेशा हसते रहें मुस्कुराते रहे हमें अपना प्यार दिखाते रहें मेरा नामें साधर सुथा जुमेरा नाम है बाप सुथा और उप देख रहें मारा YouTube चैनल हाद एक नहीं और के लिए क्वालिफाइब करने वाली कौन कौन सी ती में है और और इस वाकर टूरामेट से इस टाइम अमेरिका में होने वाला बड़े नाम है वह आउट होते हों दहारा रहे हैं जैसे कि पाकिस्तान उट हो घया है न्यूजी इलाइब आउट हो कि देखते हैं पहले ये ये कहते हैं कि किस्मत जो है वो बहादुरों पर महरबान होती है बहादुरी USA ने पाकिस्तान के सामने पहली बार वर्ड कप खेल कर और जीत कर दिखाई थी और शायद यही वज़ा है कि वो पाकिस्तान जो हर बार जाता है गुद्रत के निजाम के भरोसे इस बार उसे कुद्रत के निजाम ने कह दिया बाई बाई मेरी जान बाई बाई पाकिस्तान है उसे पाकिस्तानी भी कह रहे हैं कि यार अच्छा ही हुआ यार हार गए क्योंकि जिस तरह से जलील हुए थे जिस तरह से बेज़त हुए थे अफगानिस्तान के सामने बीते साल, जिब बॉम्मे के सामने उसके पहले और इस साल बाबारी कप्तानी में USA के सामने हम डिजर्व नहीं करते थे बड़ी बाते करवा लो लेकिन मैच नहीं खेल पाए इंडिया के सामने बने बनाए मैच में उनकी हार हुई और इसलिए कुदरत ने कहा कि देखो पाकिस्तान क्रिकेट जो है न वो बहादुरों का खेल है और वो कौम जो बहादुरी से नहीं खेल सकती है उसे आगे खेलने की जरूरत नहीं है तुमसे बहतर अमेरिका वाले हैं कम से कम वर्ड पावर हैं देलेरी से खेल रहे थे नए नवेलों की टीम लेकर कुछ तुम्हारे लड़के कुछ इंडिया की लड़के थे और अच्छा खेला तुमको हराया इंडिया को टक कर दी बाकी छोटी टीमों को हरा रहे हैं तो let them go let them go, they deserve कि वो आगे जाकर खेले और अब पाकिस्तान का अगला मैच खेलना कोई लॉजिक नहीं है और उसके बाद जो टेवहार है वो जाकर वो घर पे मनाए हाँ मतलब अब वो अपनी छुटिया जो है वो आसानी से पाकिस्तान में बैट कर मना सकते हैं कराची एरपोर्ट या लाहॉर एरपोर्ट जहां भी हो जाना चाहें जा सकते हैं क्योंकि USA और आइरलेंड का जो मैच था वो बारिश की वज़ा से रद हो गया इस मैच को रद होने का सर यह था कि USA को एक पॉइंट मिला और जैसे ही एक पॉइंट USA को मिला पाकिस्तान उसी लमहा उसी मुमेंट वर्ल कप दोहजार चॉबीस से डिस्क्वालिफाइड हो गया पाकिस्तान के लिए बाबाराजम के लिए ये शर्मनाग बात है शर्मनाग इसलिए क्योंकि वो टीम जो नमबर वन होने का खाब देख रही थी वो टीम जो 2022 में फाइनल खिल कर आई थी बड़े हैरानी की बात है कि वो टीम सुपर एट भी नहीं खिल रही है पाकिस्तान टीम ने सक्सेस्फुली क्वालिफाई कर लिया है कराची रेलवे स्टेशन, कराची एरपोर्ट या लाहॉर एरपोर्ट की तरफ कमाल की कप्तान उनके बाबर आजम रहे मतलब बाबर आजम को भी वैसे काईदे से बाई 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 बाबर कर देना चाही क्योंकि बाबर आजम की एचीव्मेंट जो है वो कमाल की हो गई है 2022 वर्ट कप में जिम बॉम्बे से हारे फिर जिम-बॉंबे से घर में हारे, जिम-बॉंबे से हरारे में हारे अवगानिस्तान से 2023 वड कप में हारे, निउजिलैंड की 是啊 ने पीटा और फिर इंडिया ने पीट दिया जो है वो वड कप 2023 में भी गृूप स्टेच से बाहर हुई थी बाबर ने कप्तानी सिस्तीफा दिया था शाहिन शाफरीदी कप्तान बने थे फिर शाहिन को हटा दिया गया अपने लाटले बाबर को फिर मौका दिया गया और बाबर फिर T20 World Cup में बाहर हो गया अब क्या फिर बाबर कप्तान बन कर आएंगे I think अगर थोड़ी भी शरम बाबर में या उनके क्रिकेट बोर्ड में होगी तो शायद इस बार बड़ी सर्जरी की ज़ए जिसकी बाते पाकिस्तान में चल रही है लेकिन फिर कहानी यही कि एक तरफ USA ने उनकी हार जो थी वो उसने खतम कर गया था और ये दिन USA क्रिकेट के तिहास में में शायद रखा जाएगा पहली बार वो T20 वर्ड़कप खेल रहे थे और सुपर 8 में कौलिफाई कर गया और इसी के साथ USA जो है वो T20 वर्ड़कप 2026 के लिए भी कौलिफाई कर गया So you should be happy for NRI Indians क्योंकि वो हमारे भाई बंदू हैं जो वहाँ से खेल रहे है और अब वो 2026 के वर्ड़कप में भी खेलेंगे और वो बहुत खुश होकर खेलेंगे क्योंकि पहला वर्ड़कप था दिलेरी से खेले जोश बढ़ाया, माहल बनाकर गए और फिर क्या historic moment जो है वो create कर दिया था गजब यार, मतलब आपको USA के लिए बहुत अच्छा फील होता है, लेकिन पाकिस्तान के लिए आपको बुरा लगता है, पाकिस्तान के लिए बुरा लगता है पाकिस्तान की टीम ने जो खेला है मैं अगर उनके एक्समंत्री के उसमें कहूं तो वो कह रहे थे कि अगर ये वाले भी आये होते तो भी इनको हरा के चले गए होते अब इससे बड़ा statement क्या हुआ कि वहां का एक्समंत्री उनके बारे में यह कह रहा है मतलब यह बहुत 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 बड़ी स्पात है बट पाकिस्तान ने मौका दिया पाकिस्तान इंडिया के सामने आसानी से माच जीच सकता था 119 रन पर ओल आउट हुए थे इंडिया अच्छी गिन्बासी की थी 113 रन पर वो आउट हो गए मतलब 119 साफ डिफेंट नहीं कर पाए और वहीं से लगा था कि मामला गडबड़ा गया उनके लिए कहानी हो गई USA के साथ वो एक दिन में दो बार मैच आ रहे पहले 159 159 उसके बाद फिर 18 रन नहीं बना पाए और USA बले बले हो गया पाकिस्तान चैंपियन टीम थी शुरुआप में 2020 वर्ड कप में रनर अप थी 2009 में चैंपियन बनी 2010 में सही फाइनल खेला 12 में सही फाइनल खेला लेकिन उसके बाद से जिंदगी जो है वो खराब हो गई 14 में सुपर 10 16 में सुपर 10 21 में फिर कमबैक अच्छा हूँ था बाबर की जब शुरुआती टीम आई थी सेमिफाइनलिस्स रुनर अप लेकिन अब फिर फिर्स राउंड एक्जिट 2022 के बाद बाबर का डाउनफॉल जो शुरू हुआ टी-20 वर्ड कप के बाद उसके बाद से वो कमबैक नहीं कर पाई और यही वज़ा है कि बाबर आजम की टीम जो है अब सवालिया निशान में politics, दोस्तियारी.com आपस में एक दूसरे को नीचा दिखाना उनके खिलाडियों वहाब रियास का सारी भूमिका केले निभाना सो इतनी सारे फैक्टर्थ, इतनी सारी चीजें अंचन्ट प्लेयर्स को ले आना उसामा मेर या अबरार को मौके ना देना दोस्तियारी में प्लेयर उतारना पांच-पांच उपनर को लेकर खेलना मिडल ओर्डर में शादाप खान का बिना परफॉर्मेंस के टीम में बने रहना देवे मेनी फैक्टर्स जोसने पाकिस्तान टीम को डेंट दिया और इसी वज़ा से पाकिस्तान और बाबराजम जो है वो दोनों कराची एरपूर्ट के लिए जा चुके है अब सारी बाते बखवास रह गई है किंग कर लेगा T20 World Cup में कोई किंग नहीं है जी घंटे का किंग आक्शली जो कहते हैं वही रहा खुद पाकिस्तान में कह रहा है मैं शहजाब कह रहा है और लोग कह रहा है कौन सा किंग होता है जो अपनी टीम को एक मैश जिता पाए 2022 के बाद बाबाराजम ने कोई मैच पाकिस्तान को बड़ा जिताया नहीं अपने दम पर और शायर इसलिए कुद्रत के निजाम ने भी का कि यार तुम नहीं लाइक हो किस्मत बहादुरों के साथ होती है और इस बार जो पाकिस्तान की टीम थी वह बहादुर नहीं थी खैर आप लोग बताईए आपकी नजर में पाकिस्तान की टीम कहां गलत गई जिस पुजास से वो टूनमेंट से बाहर हुए प्लीस कॉमेंट एन लेटेस लो जी तो विवर्स पाकिस्तानी टीम हो चुगी है बाहर यूएस से जीत गया है और उस दफ़ा यूएस से को सपोर्ट कर रहा है बिल्कुल सही बात की कि यह जो पुद्रत का निजाम है यह बहादरों को सपोर्ट करता है कायरों को नहीं ऐसे डड़ कर लेकिन लानत है तुम लोगों पर कि तुम लोग इस बुरे तरीके से आगे एक अगले महले के लिए भी क्वालिफाइड नहीं कर सकते हैं जाहां अफगानिस्तान को देखने रहें जाम यूएस से को देख रहें जाम नई टीमों को आगे क्वालिफाइड करता हुआ देख जाहें लेकिन यह जो रन बेचा जाता है तुम लटत जीतैं और को हमें तुम से प्यार नहीं है और में शानी कि तुम पाकिस्तानी यों 25 झालगों है तो यहित्की तुमरें नहीं करें तो नहीं है कंप लग मतलं है हमें हातँ जाओ सूपरेट से भी बाहर हर मैं चाहर हो लेकिन एंड तक फाइट करते हुए अगर तुम नजर आओगे तो हम फिर भी तुम्हारे नहीं करेंगे यार बहुत अच्छा कहले थे कोई बात नहीं आल टाइम नहीं था लेकिन तुम खेलो ही नहीं तुम पहले ही गिर जाओ वक्त से और यह तरवार है ना इसको मनाव आगर पाकिस्तान तो में लग पता जाएगा इस बार अगर किसी को रोका लिए रुकते हैं वहां पर अवह और जो अमेरिका वाले हैं वो भी हमें देखते हैं सुनते हैं यह ठुकाई करें इनको जो भी नजर आजए वहां पर जो टीम के साथ वहां टीम के साथ वापस नाए और जब यह वापस आएं तो फिर भी इनकी इज़त अफ़ायों ऐसे नहीं चलेगा इनको पता होना और पहली दफ़ा नहीं है हर दफ़ा ही हम इसी बात पर जगे रहें कुद्रत का निजाम जी अगर मगर हम अपनी परफॉर्मस दखाई ही ना अपने जो इंपॉर्टेट मैच हैं वह हार जाएं और फिर हम कहेंगे याला बारिश रोग दे कभी कहें बारिश रोग दे तो किन लोग का मजाग बना कर रखा हुआ है तो बिल्कुल जी यूएस से का बनता है जाना क्योंकि वह बहादरों की तरह खेली है इंडिया तो उसने टकर दी है और लगा नहीं है कि यह पहली दफ़ा खेलने वाले बाकी भी सोस्येट ममाले खेल रहें पता ही लग रहें आए टीम होगे इतनी बेस्ट परफॉर्मस दखार ही है हर गोई उसकी तरीफ कर रहा है कि भाई देखे यूएसे खेला यह यह एसे टटके मकाबला कर रहा है यह एसे जो है इंडिया जाशी टीम जो है जो आई पेर खेल जो इतनी जो बड़ी बड़ी लिगे के लिए वो टकर दे रहा है अगर पाकिसानी परफॉर्मस दखाएंगे तो कौन नहीं इनकी तरीफें करेगा यह जो इनकी बेस्ती ही हो गया जो इनके में बन रहे हैं वह बड़ी बिजर्व करते हैं यह अपने परफॉर्मस के बलबूते पर यह सब कुछ हो रहा है यह पहले रांड म बाहिर आ रहे हैं इतनी बड़ी टीम होगे यह पाकिस्तानी टीम है यह उदर शौपिंगे करने और यह करने वहां पर खेलने के लिए कोई नहीं है क्योंकि पर्ची टीम जैसे गई हुई है इन से तवक्व भी क्या कर सकते हैं ऐसी तवक्व कर सकते हैं कि जल्दी से घर आ पॉचिस पर चाफ सारे जो हैं आज जो हमारे जो चेर मेंस उनकी फैमिल्ययां मेंस कई हैं सारी के सारी वहां पर उसके ऊपर देखिए अब हमारी परफॉर्मस के युएसे के साथ पहला मैच था और वह भी जो टाई हुआ सुपर ओवर हुआ उसài में भाएगे पिर इंड नहीं सुनी और इंडिया का पाकिस्तान का टिकर जो है वाफसी का कट गया कुल वह सही कहा था के वेलवे स्टेशन का टरा चाहिए तो यही सीधे हैं जखिए कि यह पैदर वाफस पे जो हम सुरू से देखे कि जब यह अभी युएसे का मैच हुआ भी नहीं था हमने तब ही क अब यूएसे आगे जा चुका है और यह टीम में जा रखती है जिस तरह की परफॉर्मस है तो बिल्कुल जी चोटी टीमों को मेंनत कर रही है जिनके खिलाडी जो कर रहे हैं उनको आगे आना चाहिए और अच्छा खेल और पेश्ट कर रहे हैं तो जो भी अच्छा खेले परफॉर्मस देंगी तो फिर उनका आगे जाना बनता है तो भई हम यूएसे को स्पोर्ट करते हैं और अब से हमारी जो टीम है वह पहले नंबर पे तो हम इंडिया को गाह रहे थे लेकिन अब अफ़गानिस्तान को स्पोर्ट करना चाहिए तोंकि वह भी अच्छी क्रिक होगा उसमें बंगलादेश होगा और हम चाहेंगे कि अगले मैचों को भी जीते हैं और सेमी फाइनल में भी नजर आएगे होप सो यह वीडियो अच्छा लगए आपको लाइक करिए का चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा मिलेंगे को और वीडियो में तब तक के लिए